दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। 1973 में ब्लॉकबस्टर देकर हिट की गारंटी बना स्ट्रगल, फिर भी डायरेक्टर बोले मेरे पास तुम्हारे लिए रोल नहीं है। जाने माने डायरेक्टर ने की ना सुनने के बाद भी हिट की गारंटी बने स्टारर ने हार नहीं मानी और फिल्म में साइड रोल के लिए डायरेक्टर को मनाने लगा। डायरेक्टर बात को समझ रहे थे। एक्टर ने डायरेक्टर को फिर ऐसी डील दी कि वे मना नहीं कर सके और फिल्म में उनकी एंट्री हो गई। पंद्रह लाख खर्च कर मेकर्स ने सात गुना से ज़्यादा कमाई की थी। भारत में कॉमेडी फिल्मों का एक लंबा इतिहास रहा है, जिसमें हमारे सितारों ने एक से बढ़कर एक फिल्में दी हैं। साल 1975 में फिल्मी इतिहास के पन्नों पर सुनहरे अक्षरों से लिखा है, सिर्फ शोले ही नहीं, इससे करीब चार महीने पहले एक फिल्म रिलीज हुई जिसमें लोगों को कॉमेडी, ड्रामा और रोमांस सब एक साथ देखने को मिला था। शोले की तरह ये भी एक मल्टी स्टारर फिल्म थी और फिल्म ने रिलीज होते ही धमाल मचा दिया था। लगातार फ्लॉप स्ट्रगल जो साल 1973 में एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर देकर हिट की गारंटी बन गया था, वो इस फिल्म का हिस्सा बनना चाहता था, लेकिन डायरेक्टर साहब ने साफ कह दिया कि मेरे पास तुम्हारे लिए रोल नहीं है। जाने माने डायरेक्टर ने की ना सुनने के बाद भी हिट की गारंटी बने स्टार ने हार नहीं मानी। यह फिल्म है साल 1975 में रिलीज हुई ऋषिकेश मुखर्जी के डायरेक्शन में बनी फिल्म चुपके चुपके। यह फिल्म छद छदम बेसी बंगाली फिल्म की रीमेक थी। फिल्म में Jaya Bachchan, sharmila tagore, Amitabh Bachchan, Dharmendra असरानी ने अहम किरदार अदा किए थे। Amitabh Bachchan और जया ने फिल्म में सपोर्टिंग रोल निभाया था। दो घंटे 25 मिनट लंबी फिल्म को उसके गानों के लिए भी जाना जाता है। इस फिल्म में पहले ही अमिताभ ने साल 1973 में ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर जंजीर दी थी। इस फिल्म के बाद उनकी डिमांड काफ़ी बढ़ गई थी, लेकिन इसके बाद भी इस फिल्म के लिए उन्हें अपनी एड़ियां घिसनी पड़ गई थी। वह फिल्म में सपोर्टिंग एक्टर बनने को तरस रहे थे। दरअसल जया और अमिताभ दोनों के ही ऋषिकेश मुखर्जी फेवरेट डायरेक्टर थे। बहरहाल उनके साथ काम करना चाहते थे। अमिताभ जया को इस फिल्म में कास्ट किए जाने के पीछे भी एक बहुत बड़ी वजह थी। ऋषिकेश मुखर्जी अपनी इस फिल्म में अमिताभ और Jaya Bachchan वाले किरदार के लिए किसी नए चेहरे की तलाश में थे, लेकिन दोनों ने जिद पकड़ ली वह साथ में ऋषिकेश मुखर्जी की इस कॉमेडी फिल्म में काम करेंगे। दोनों ने ऋषिकेश से फिल्म में काम करने की इच्छा जताई। हालांकि निर्देशक ने कहा कि उन्हें नए चेहरे की तलाश है, मेरी फिल्म में तुम फिट नहीं बैठते हो, तुम्हारे लिए मेरी फिल्म में जगह नहीं है। डायरेक्टर की ये बात सुनने के बाद अमिताभ ने कहा फिल्म के लिए कोई फीस नहीं लेंगे। तो ऋषिकेश मुखर्जी ने अमिताभ और जया दोनों को एक साथ काम करने का मौका दिया और डायरेक्टर की हाँ सुनने के बाद अमिताभ और जया की साथ में काम करने की इच्छा पूरी हो गई। और इस फिल्म में दमदार कहानी के बीच अदला बदली का इतना बेहतरीन कॉमिक टच दिया था कि हर कोई इस फिल्म की तारीफ करता है। Amitabh Bachchan और Jaya Bachchan ने जब भी साथ काम किया, लोगों ने उन्हें दिल खोलकर प्यार दिया। इसी साल 1975 में शोले शोले भी रिलीज हुई थी। इस फिल्म में भी अमिताभ और जया की केमिस्ट्री को काफ़ी पसंद किया गया था।
आज भी लोग इस कॉमेडी फ़िल्म को भूले नहीं हैं। अब तक इस फ़िल्म को लेकर कोई रीमेक नहीं बना है। इससे पहले अमिताभ बॉम्बे टू गोवा में जैसी कॉमेडी फ़िल्मों में नज़र आ चुके थे। विकीपीडिया की माने तो इस फ़िल्म का बजट करीबन पंद्रह लाख रुपए था, जबकि फ़िल्म ने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन करीबन एक दशमलव दो करोड़ रुपए रहा है। यह फ़िल्म उस साल की अठारहवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बनी थी। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.